हेलो एन वेलकम टू टीवी का पठाका वेल दोस्तों पिक बॉस सीजन सोला के ट्रोफी नहीं उठा पाई प्रियंका चाहर चौदरी और दोस्तों सबसे ज़्यादा इमोशनल मोमेंट तो वो था जब अंकित की आखों से आसू बह गए जब अंकित ने सुना कि टॉप थ्री क रेस से जो बाहर हुई है वो प्रियंका है लेकिन दोस्तों अंकित को इमोशनल देखकर सलमान ने उन्हें बताया कि प्रियंका हार कर भी जीत गई है प्रियंका सच मुच्छी बाजिकर बन के इस घर से बाहर जाने वाली है जी हां दोस्तों प्रियंका को सबसे बड़ा सर् दे दिया है जिसके बाद बिग बॉस सीजन 16 इतिहास में सिर्फ प्रियंका की वजह से याद किया जाने वाला है क्या कुछ हुआ है और आकिर कैसे हार कर भी जीत गई प्रियंका चाहर चौधरी बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से वेल दोस्तों बिग बॉस सीजन 16 के गर के अंदर आपको बता दे कि जब प्रियंका सामने आई और प्रियंका के चेहरे पर खुशी थी वो सैटेसफाइड थी कि उनको जितना मिला उतना काफी है तो प्रियंका का यही आटिट्यूट नेवर गिविंग अप स्पिरिट देख कर सल्मान का दिल पूरे तरीके से भराया सल्मान ने प्रियंका जैसी परसनालिटी पहले कभी नहीं देखी थी तो दोस्तों यही वज़ा रही कि सल्मान ने जब सारा का सारा ग्राण फिनाले ओवर हो गया तब प्रियंका को स्टेज पर रोक लिया और आफ्टर पार्टी जिस जगा पर सलमान देते हैं बिग बॉस के ग्रांट फिनाले के बाद वहाँ पे स्पेशली प्रियंका को अपने रूम में ले गए सलमान और वहाँ पे प्रियंका, सलमान और शो के उनकी कुछ प्रिड्यूसर की स्पेशल मीटिंग हुई। जी हाँ दोस्तों आपको बता दें सलमान खान ने प्रियंका के साथ फिल्म करने का मन पूरे तरीके से मना लिया है। जहां पहले ख़बर थी कि शारूक खान ने भी पूरे तरीके से इस बात को आपको किया है कि वो धुनकी फिल्म में प्रियंका के साथ काम करने वाले हैं। तो वही एक तक अपूर ने नागिन साथ के लिए प्रियंका को फाइनल कर लिया है। तो दोस्तों ऐसे में तो साबित हो चुका है प्रियंक का हार के भी जीत गई क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूज कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले